किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ दशरथ धाकड़, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में हम पछेती सरसों की खेती के बारे में बात करेंगे। जैसा कि हर साल सरसों की अगेती बुवाई के साथ पछेती बुवाई भी किसान भाई करते हैं, जिसके पीछे बड़ा कारण है सरसों का मंडी भाव। ऐसे में सवाल यह आता है कि पछेती सरसों में किसान भाई फूल निकलते समय किन चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं जिससे सरसों में फुटाव ज़्यादा आए, शाखाओं पर फूलों का विकास अच्छे से हो, जिससे फलियां भी अधिक आए और पैदावार ज़्यादा निकले। किसान भाई इस वीडियो को पूरा देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, अगेती सरसों में तो अभी के समय फलियां बनना शुरू हो चुकी है, वहीं पछेती सरसों में फूल निकल रहे हैं या फूल निकल चुके हैं। ऐसे में किसान भाई सरसों की देखरेख कैसे करें? पहली चीज़ आती है सरसों को ठंड से बचाना। अगर आपने पछेती बुवाई करी है और आपकी फसल में अभी फूल निकल रहे हैं तो इस समय पर तापमान काफ़ी ज़्यादा न्यूनतम होता जा रहा है, जिससे ठंड का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। ऐसे में सरसों पाले का शिकार हो सकती है। अगर सरसों में पाला पड़ जाता है तो इससे फल फूलों का विकास रुक जाएगा, पौधे की ग्रोथ प्रभावित होगी, जिससे फूल और फलियां उतनी अधिक नहीं आ पाएगी और उत्पादन कम निकलेगा। पाले से बचाने के लिए आप या तो खेत के चारों तरफ धुआँ कर सकते हैं, अगर आपने पानी नहीं लगाया है तो सुबह के समय हल्की सिंचाई कर सकते हैं। इसके अलावा सल्फर लिक्विड का प्रयोग भी कर सकते हैं, सल्फर दानेदार का प्रयोग भी आप कर सकते हैं। सल्फर भी एक प्रकार से पौधे को फंगस और ठंड से बचाने का काम करता है। इसके अलावा पछेती सरसों में फंगस का अटैक भी सबसे ज़्यादा दिखाई देता है, साथ ही तना गलन की समस्या आती है। पछेती सरसों में आप देखरेख करें। अगर सरसों में आपको तुरंत फंगस का अटैक नज़र आए तो किसी भी अच्छे से फंगिसाइड का प्रयोग करें। यूपीएल कंपनी की साफ फंगिसाइड का प्रयोग आप कर सकते हैं, जिससे फसल फंगस से सुरक्षित रहे। मच्छर मोयले के बारे में बात करें तो जैसा कि पछेती बुआई में मोयले का अटैक सबसे ज़्यादा होता है। अगर आपकी फसल में भी मोयले का अटैक नज़र आता है तो कीटनाशक का प्रयोग आप कर सकते हैं। इसके अलावा सिंचाई प्रबंधन के बारे में बात करें तो पछेती सरसों में सिंचाई एक या दो बार ज़्यादा करने की आवश्यकता होती है। अगर आप ज़्यादा लेट या आवश्यकता अनुसार सिंचाई नहीं करेंगे तो पौधा अपना ग्रोथ पूरा नहीं कर पाएगा, जिससे अंत में फसल की जो पकने की अवधि है वो काफ़ी लेट हो जाएगी, जिससे फलियां उतनी अधिक नहीं आएगी और पैदावार कम निकलेगी। तो ये बात भी विशेष तौर पर फूल निकलते समय ध्यान रखें और आप विशेष तौर पर सिंचाई सही समय पर करें। इसके अलावा खादों के बारे में बात करें तो फूल निकलते समय किसी भी प्रकार से यूरिया की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन पहले अपने आपने अगर एक ही बार यूरिया दिया है तो आप इस समय थोड़ा बहुत यूरिया दे सकते हैं, जिससे पौधे में नाइट्रोजन की पूर्ति होगी, जिससे ग्रोथ बढ़ेगी, पौधे की जड़ों का फैलाव अच्छे से हो पाएगा। ये खाद आप दे सकते हैं। स्प्रे के माध्यम से आप चाहे तो एन पी के जीरो बावन चौंतीस और बोरोन का स्प्रे कर सकते हैं, जिससे फल फूल अच्छे से आएंगे, फलियाँ अधिक आएगी और कहीं ना कहीं जो उत्पादन है वो भी अधिक निकलेगा। तो इस प्रकार से किसान भाई पछेती सरसों की देखरेख कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।